नमस्कार, Education Plus Academy में आपका स्वागत है। आइए टाइप तेरह की तरफ चलते हैं। किसी परीक्षा में उत्तीर्णांक चालीस परसेंट है, रमा पचास अंक लाती है और तीस अंक से फेल हो जाती है, तो कुल पूर्णांक क्या है? इसमें हम लोग क्या करेंगे कि पास दोनों तरफ हम लोग पास ही रखेंगे। जैसे यहाँ देखिए चालीस परसेंट चाहिए उसे पास होने के लिए, ठीक है। प्राप्त करती है कितना? प्राप्त करती है पचास अंक। कितना अंक प्राप्त करती है? पचास अंक। कहते तीस अंक से फेल हो जाती है, अगर उसे तीस अंक और मिल जाता तो वो भी क्या हो जाती? पास। यानी कि चालीस परसेंट की वैल्यू कितना है? अस्सी। चालीस परसेंट की वैल्यू कितना हो गया? अस्सी। तो एक परसेंट की वैल्यू हो जाएगा चालीस दूनी अस्सी दो, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू हो जाएगा कितना? दो सौ। यानी कुल अंक कितना होगा? दो सौ। किसी परीक्षा में उत्तीर्णांक साठ परसेंट है, रमेश एक सौ पचास अंक लाता है, जो उत्तीर्णांक से तीस अंक अधिक है, तो कुल अंक क्या है? उत्तीर्णांक है साठ परसेंट। रमेश कितना अंक लाता है? एक सौ पचास अंक लाता है, जो उत्तीर्णांक से तीस अंक अधिक है। अगर ये तीस अंक इसका कम होता, ठीक है, तो ये भी पास के बराबर ही होता। तो सिक्सटी परसेंट की वैल्यू कितना हो जाएगा? एक सौ बीस। तो एक परसेंट की वैल्यू दो हो जाएगा, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू फिर से कितना आ गया? दो सौ। इसका भी आंसर आएगा, ठीक है। किसी परीक्षा में उत्तीर्णांक तीस परसेंट है, मोहन पच्चीस परसेंट अंक लाकर पच्चीस अंक से फेल हो जाता है। उत्तीर्णांक कितना है? तीस परसेंट। प्राप्त करता है कितना? पच्चीस परसेंट अंक प्राप्त करता है। और अगर इसे पच्चीस अंक और मिलता तो ये क्या हो जाता? पास हो जाता। इधर भी पास और इधर भी पास। तो ये इधर आएगा घटेगा, तो पाँच परसेंट की वैल्यू इधर बचेगा कितना? पच्चीस। तो पाँच परसेंट की वैल्यू पच्चीस है, तो एक परसेंट की वैल्यू हो जाएगा पाँच, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितना हो जाएगा? पाँच सौ। आइए टाइप नंबर तेरह का चौथा क्वेश्चन। श्याम को किसी परीक्षा में पास होने के लिए चालीस परसेंट अंक लाना था, उसने पच्चीस परसेंट अंक प्राप्त किया और पैंतालीस अंक से फेल हो गया। कुल उसे चाहिए चालीस परसेंट अंक, प्राप्त किया कितना परसेंट? पच्चीस परसेंट अंक। पैंतालीस अंक से फेल हो गया, अगर उसे और पैंतालीस अंक मिलते तो वो भी क्या हो जाता? पास हो जाता। तो इसे इधर लाइन घटाएंगे, चालीस में से पच्चीस जाएगा पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट की वैल्यू कितना है? फोर्टी फाइव। एक परसेंट की वैल्यू कितना हो जाएगा?
तीन, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितना हो जाएगा? तीन सौ। यही हमारा कुल अंक और पास अंक क्या है। चलिए ये हो गया हमारा क्या, तीन सौ कुल अंक। पास अंक निकाल लेते हैं। पास अंक कितना, चालीस परसेंट, तो चालीस परसेंट निकालेंगे, एक परसेंट की वैल्यू तीन, तो चालीस परसेंट की वैल्यू कितना हो जाएगा, एक सौ बीस। ऊपर वाले क्वेश्चन में भी उत्तीर्णांक तीस परसेंट है, तो तीस परसेंट की वैल्यू, पास अंक पूछ रहा है, तीस परसेंट की वैल्यू निकालना पड़ेगा, तीस गुने कितना हो जाएगा, पाँच, यानी कि डेढ़ सौ हो जाएगा।